आजम बात करेंगे मिर्श प्लांट पे लगने वाली डिजीज के बारे में और जानेंगे कैसे देखभाल करनी होती है पूरी जानकारे लेंगे आप वीडियो की अंतर तक बने रही मिर्श का प्लांट हम लगा देते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती है इनने डिजीज लगने की और यह जो डिजीज होती है यह लीफ कर्ल वाइरस होती है जो सबसे ज़्यादा मिर्श के प्लांट में और टमाटर के प्लांट में तो जानते हैं leaf curl virus होते हैं जो कि white मखी की attack से लगते हैं जब यहाँ पर यह मखी आती है तो अपने एक को छोड़ती है वहाँ से वाइरस फैलता है जो धिरी धिरी पूरे plant की leaf को खराब कर देता है ऐसे में plant की growth रुख जाती है और उसमें ना तो flower आते हैं ना ही उसमें fruit बन पाता है तो जानते हैं कि किस तरह से इसको हम रोग सकते हैं अगर आपके मिर्श के plant पर इस तरह से पत्या मुड़ रही हूँ तो उसमें वहाँ पर leaf curl virus का attack होता है तो आपको क्या करना है जब इनकी पत्या मुड़ने लगे तो आप उसकी branch को ऐसे trim कर देजिए तो वहाँ से नए growth होगी क्योंकि जो virus होते हैं ये organic तरीके से नहीं जाते हैं आप कितना भी इसका घरी लूपचार कर लिजी लेकिन खत्म नहीं होते हैं ये virus होते हैं लेकिन organic तरीका पिल्कुल काम नहीं आता है मैं कई बार ऐसे try कर शुकी हूँ जो कि इनके पत्तों पर कोई असर ही नहीं करता है लेकिन अगर आप राशानिक तरीके से जो मिर्च है उसको नहीं खाना चाते हैं आपके लिए यह सबसे अच्छा उपाय हो शकता है आप इनकी पत्तियों को कुछी तरह के से तूड़ देजी और इन पत्तियों को स्वाल में दबा देजी या फिर अपने गार्डन से कहीं दूर फेक देजिए तब यहां पर आपके गार्डन में जो और प्लांट है उस पर यह नहीं फैलेंगे और बस समय समय पर इनमें नीम ओल इस्प्रे करते रहेंगे यह वारस का अटेक नहीं होगा जब नीम ओल आप इस्प्रे करते रहेंगे तो यह मक्या इन पर आएंगी नहीं और वारस का टेक नहीं होगा होगया है तो इस तरह से आफ्ट रैम कर दीचे वासे नई ग्रोध सुरू हो जाएगी तो इस तरह से आप अपने मिर्श के प्लांट को improv कर्ल वारस से बचा सकते हैं यहां पर एक पुराना प्लांट है, इसको लगा हुए में दो साल हो गए है, पुराना प्लांट हो गया था, तो इसके महार प्रूनिंग कर दिया है, हार प्रूनिंग करने से पादय होता है, क्योंकि उनकी जो ब्रांच होती है, काफी ओल्ड हो जाती है, और उनमें ना तो फ fertilizer डाल देजिए जिसे इसकी नई growth हो सके कुछ इस तरीके से हम मिर्श के plant के अपने देख भाव करते हैं अगर आपके मिर्श के plant में fruit जादा नहीं आ रहे हैं उनमें फूल नहीं आ रहे हैं तो आपको उसमें कुछ इस तरीके से fertilizer डालना होता है बस आपका plant इस तरह से लगा हुआ है आप उपर से थोड़ी सी स्वाल को ऐसे डीला कर देजी गुडाय कर देजी और फिर एक से दो दिन के लिए छोड़ देजी फिर एक से दो दिन के बाद आप कोई भी और्गेनिक fertilizer को डाल सकते हैं यहां पाउडंग कमपोस्ट का प्रियोग करेंगे आप फर्मी कमपोस्ट को प्रियोग कर सकते हैं आप काउडंग कमपोस्ट में नीम खली का जो powder आता है उसका प्रियोग कर लिजी या फिर mustard केक powder को भी इसमें थोड़ा सा मिक्स करके और इस फर्टिलाइजर को अपने प्लांट पर 15 दिन में या फिर आप 20 दिन पर एक बार देते रहेंगे तो आपका प्लांट काफी हिल्दी रहेगा और इस भी बहुत सारे फ्लावर आएंगे बहुत सारे फ्रूट बनेंगे तो कुछ इस तरीके से यहां पर आपको दिखाने के लिए तुरंट फर्टिलाइजर इस तरह से डाल दी हैं लेकिन यह तरीका आप दो दिन की बात करेंगे तो काफी अच्छा रहेगा अब फर्टिलाइजर डालने की बाद कुछ इस तरीके से गुड़ाय कर देजी थोड़ा स्वाइल में कर देजी आप कोकोनेट फाइबर से कर सकती हैं फिर कोई भी ऐसे सोकी घास है आप उस पर ऐसे डाल देजी मिर्च प्लांट को बहुत ज़्यादा पाने के आउसकता नहीं होती है जब इनकी स्वाइल सोक जाए तभी पानी डाले अगर आप बार बार पानी डालते हैं तो